हेलो स्टूडेंट्स, बाल मनोविज्ञान की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज मेरा थोड़ा गला ठीक नहीं है, जिसके कारण आवाज़ में दिक्कत आ रही है, तो मैनेज कर लीजिएगा। आज हम क्या समझेंगे? रचनावादी मॉडल को समझेंगे। कल हम निश्चित रूप से सीखने के मॉडल को देख रहे थे, जिसमें हमने रचनावादी मॉडल को समझा था और प्रोग्रामिंग मॉडल को समझा था। रचनावादी मॉडल से क्वेश्चन घुमा घुमा कर पूछता है, तो इसीलिए हम डिटेल से समझेंगे। ये इसका आगे का जो पार्ट होगा वो हम कल भी कवर करेंगे। चलिए सबसे पहले रचनावादी मॉडल। तो रचनावादी मॉडल में क्या होता है कि बच्चा सक्रिय होता है और एक खोजकर्ता के रूप में चीजों को क्या करता है, ऑब्जर्व करता है या समझता है। तो ये आपका रचनावादी मॉडल है। चलिए रचनावादी मॉडल की बात तो आ गई। अब बात आता है कि रचनावादी मॉडल दिया किसने है, इसके प्रतिपादक कौन है। तो याद रखिएगा रचनावादी मॉडल के प्रतिपादक कौन है, तो हमारे जीन पियाजे जी हैं। इन्होंने ही क्या किया था, रचनावादी मॉडल पर एक गहराई से अध्ययन किया था और इस मॉडल का प्रचलन दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल आया फिर से, देखिए अभी हमने देखा कि रचनावादी मॉडल किसने किया था, तो आपके पियाजे जी ने दिया था। ये कौन है आपके? जीन पियाजे जी हैं। इनका मानना था कि आप बच्चों को जितना ज्यादा गतिविधियों के माध्यम से सिखाएंगे, उन्हें जितना ज्यादा आप याद करने की जगह उन्हें समझाने पर और समझने पर बल देंगे, बच्चा उतना ही ज्यादा चीजों को क्या करेगा, सीखेगा। यहाँ ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन आपका किस प्रकार बनेगा, क्वेश्चन से समझते चलेंगे। रचनावाद के पांच ई निर्देशांक मॉडल को, अब इसका देखिए रचनावाद जो आपका सिद्धांत है ना, उससे कुछ मॉडल भी हैं, इससे सवाल बनते हैं, इसलिए मैंने आप इसमें ऐड किया है। तो रचनावाद के पांच ई निर्देशात्मक मॉडल को अधिगम के, अधिगम का मतलब क्या है यहाँ पर, सीखना होता है। तो अधिगम के निम्नलिखित सैद्धांतिक आधार में से किस आधार पर विकसित किया गया है। कुछ नहीं, ऐसे क्वेश्चन घुमाता है तो ज्यादा आपको उदास या परेशान होने की जरूरत नहीं। सीधी बात यहाँ पर ध्यान दीजिए, क्या लिखा है, रचनावाद मॉडल। तो निश्चित रूप से यहाँ पर रचना की बात है, तो सारे आंसर इसमें क्या होंगे, पॉजिटिव होंगे और सीखने सिखाने पर बच्चा सक्रिय होगा और खोजकर्ता के रूप में होगा। अब हम क्या पढ़ेंगे, स्टेटमेंट देखेंगे। अधिगम एक कक्षा में घटनाओं के अनुक्रम से निकलता है। क्या ये सही हो सकता है? मान लीजिए आपका, आपको इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन दे दिया, अर्थ ही नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है मत समझिए, इतना दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, नहीं समझ में आया छोड़ दीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, अगला स्टेटमेंट देखते हैं। अधिगम समझ की ज्ञान मीमांसा संरचना। अब समझ में नहीं आया ये ज्ञान मीमांसा क्या है, ठीक है नहीं समझ में आया, आगे बढ़िए। तो अधिगम की समझ की ज्ञान मीमांसा संरचना के लिए खोज के माध्यम से होती है। अब यहाँ पर एक वर्ड यूज हो गया खोज, ठीक है। अब हमें नहीं समझ में आया कि ये सब क्या लिखा है, ये स्टेटमेंट क्या है, लेकिन हमारे हमें क्या मिल गया, एक वर्ड खोज मिल गया। निश्चित रूप से जहां पर रचनावादी की बात होगी वहां पर आपका कहीं ना कहीं आंसर सक्रिय, खोज या एक समझदार या समझ विधि, ये सारी चीजें आपको दिखेंगी। तो यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ खोज, बिल्कुल हम मान के चलेंगे कि हमारा ये आंसर यही होगा, लेकिन तब भी हम अपनी संतुष्टि के लिए क्या करेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला स्टेटमेंट देखेंगे। अधिगम कक्षा में सामाजिक भावनात्मक वातावरण तक निर्भर होता है। क्या सिर्फ सामाजिक भावनात्मक वातावरण तक निर्भर होता है रचनावादी मॉडल? नहीं, इसका क्या है, रचनावादी अपने आप में एक बहुत ही व्यापक रूप है। तो ये तो गलत हो गया, नहीं भी समझ में आया ठीक है, तब भी आगे बढ़ते हैं। अधिगम कथित है क्योंकि शिक्षक की प्रेरणा के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन होता है। हमको कुछ भी जितना स्टेटमेंट दिया था कुछ नहीं समझ में आया, लेकिन हम इतना जानते हैं कि जो हमारा रचनावादी मॉडल है वो खोज पर आधारित होता है, बच्चों को खोज करता बनाता है। तो हमें एक वर्ड मिल गया खोज, तो हम आंसर क्या कर देंगे, बी कर देंगे, तो ये हमारा सही हो जाएगा। तो क्लियर हुआ। अगर आपको ऐसे सेंटेंस मिले एग्जाम में तो ऐसे परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप जो पढ़े हैं समझे उस आधार पर आप आंसर लगाइए। हमें नहीं पता था इसका अर्थ, ना क्वेश्चन समझ में आया ना स्टेटमेंट दिया था वो समझ में आया, लेकिन हमें क्वेश्चन में बस इतना समझ में आया कि रचनावाद की बात कर रहा है। आंसर में क्या समझ में आया कि यहाँ पर खोज दे दिया है, तो बस यही हुआ। चलिए अब इसका हम सोल्यूशन देखते हैं। फाइव ई या पांच ई के लर्निंग मॉडल में क्या है, किसने दिया है, ये रॉजर बाइबी द्वारा विकसित पांच चरणों पर आधारित एक निर्देशात्मक मॉडल है जो आकर्षक, अन्वेषण, स्पष्टीकरण, विस्तार और मूल्यांकन है। आपके रॉजर बाइबी नाम के एक मनोविज्ञान है, उन्होंने क्या किया है, आपका जो रचनावादी मॉडल है उसमें पांच चीजों को बताया है, पांच चरण में बताया है कि चीजें क्या होनी चाहिए, आकर्षक होनी चाहिए। अगर चीजें आकर्षक होंगी, सुंदर होंगी तो बच्चा क्या करेगा, उसके प्रति आकर्षित होगा, उसे जानने का प्रयास करेगा। दूसरा क्या है, उसे खोज करता या अन्वेषण के रूप में बनाना चाहिए। निश्चित रूप से आपको ऐसा बच्चों को पढ़ाना चाहिए, ऐसा अध्ययन कराना चाहिए, ऐसे समझाना चाहिए कि उसमें क्या दिखे, आपका अन्वेषण दिखे, खोज दिखे। ये दूसरा चरण हो गया। तीसरा क्या है, आप कोई भी चीज अगर बच्चे को समझाना चाह रहे हैं, बताना चाह रहे हैं तो वो स्पष्ट होना चाहिए, आखिर वो है क्या, ये बच्चों को बताना चाहिए। विस्तार पूर्वक, चौथा चरण क्या है आपका, विस्तार। आप कोई भी चीज अगर बताते हैं तो आप बच्चे को क्या करें, विस्तार पूर्वक बताएं, मतलब कोई भी चीज कम मत रह जाए। उसके बाद लास्ट में आता है आपका मूल्यांकन। सबसे पहले आपने क्या किया, चीजों को आकर्षक बनाया। फिर जब कोई चीज आकर्षक रहेगी, सुंदर रहेगी, तो वो क्या करेगा बच्चा, उसमें खोजबीन करना प्रारंभ करेगा। तो दूसरा स्तर क्या हो गया आपका, अन्वेषण या खोजबीन। अन्वेषण को ही हम क्या बोलते हैं, खोजबीन कहते हैं।
तीसरा दे दिया स्पष्टीकरण। अब बच्चा क्या करेगा, खोज करेगा, जानने का प्रयास करेगा, तो चीजें क्या होंगी, उसको स्पष्ट होंगी। ये तीसरा चरण हो गया। चौथा चरण में अब जब चीजें उसको स्पष्ट होंगी तो वो क्या करेगा, उसका विस्तार पूर्वक जानकारी इकट्ठा करने का प्रयास करेगा। मान लीजिए बच्चे को हमने एक बीज दिखाया, बीज के बारे में हम उसको स्पष्ट करा रहे हैं, ठीक है, समझा रहे हैं। अब बच्चा क्या करेगा, बीज के बारे में खोजबीन प्रारंभ करेगा, फिर उसका विस्तारण प्रारंभ करेगा। जब वो विस्तार करेगा तो वो जानेगा कि एक बीज ही बाद में क्या बनता है, एक छोटा सा पौधा बनता है, और यही छोटा पौधा बाद में एक क्या बनता है, पेड़ बनता है, और इस पेड़ में क्या आते हैं आपके, फल आते हैं, फूल आते हैं। तो विस्तार हो रही है ना चीजों की। तो सबसे पहले चीजों को आप आकर्षक बनाएं, इससे बच्चा क्या करेगा, अन्वेषण करेगा, मीन्स खोजेगा। जब बच्चा खोजेगा तो उसे चीजें क्या होंगी, स्पष्ट होंगी, इसलिए तीसरा चरण आपका स्पष्टीकरण। चौथा, जब वो चीजों को स्पष्ट रूप से समझेगा तो उसका ज्ञान क्या होगा, विस्तार होगा, चीजों में विस्तारण होगा। और जब बच्चे ये सारी चीजें सीख जाए तो लास्ट में आप उनसे सवाल करिए, पूछिए, मूल्यांकन करिए, इससे बच्चों में क्या होगी, जिज्ञासा भी बढ़ेगी। तो ये सारे तत्व क्या है आपके रचनावाद मॉडल की ही हिस्सा है। अगला पॉइंट लिखा है, शिक्षण का यह रचनावादी मॉडल शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षार्थियों की सक्रिय भागीदारी क्या करता है, सुनिश्चित करता है। अब ना चाहते हुए भी जो बच्चे नहीं भी सीखना चाह रहे हैं ना, वो बच्चे भी क्या करेंगे, इसमें सक्रिय रहेंगे। तो ये हमारे रचनावादी मॉडल की क्या है, क्वालिटी है। आगे देखते हैं, अगला सवाल है आपका, निम्नलिखित में से कौन शिक्षण अधिगम के फाइव ई संरचनावादी मॉडल का हिस्सा नहीं है? आपसे नहीं है पूछा है, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन देखते हैं। देखिए, ठीक, इसका सोल्यूशन ये लिखा है, देखिएगा, रचनावादी अधिगम दृष्टिकोण के पांच चरण इस प्रकार है, फाइव ई, ठीक है। पांच चरण आपका जो मॉडल जो मनोवैज्ञानिक ने दिया था ना, उन्होंने पांच चरण में दिखाया है। देखिए, सबसे पहले संलग्न, तो बिल्कुल क्या आपके ऑप्शन में संलग्न है? बिल्कुल, तो ये सही हो गया। दूसरा क्या लिखा है? दूसरा लिखा है विस्तृत, क्या आपके ऑप्शन में विस्तृत है? बिल्कुल विस्तृत भी है। तीसरा देखिएगा मूल्यांकन, मूल्यांकन देखते हैं, क्या मूल्यांकन है यहाँ पर? नहीं है, लिख लेते हैं। पांचवा क्या है आपका? मूल्यांकन है, ठीक, तो ये पांचवा मूल्यांकन हो गया। इसमें से नहीं है पूछा है, ठीक है, संलग्न है, विस्तृत है और मूल्यांकन भी है। अगला देखते हैं, अगला क्या है आपका? वर्णन है, क्या वर्णन है? देखते हैं जी, बिल्कुल वर्णन भी है।
और अन्वेषण, बिल्कुल। पांचवा क्या है आपका? अन्वेषण है। तो यहाँ पर अन्वेषण ना दे के क्या दे दिया है? बेहतर दे दिया है। तो क्या ये आप में उसमें शामिल था? नहीं था। संलग्न था, विस्तृत था, वर्णन था, मूल्यांकन था, और आपका क्या है? अन्वेषण या खोज कह सकते हैं हम, ठीक है, खोज। लेकिन बेहतर नाम की ऐसी कोई चीज ही नहीं है, तो ये क्या हो गया? ऑप्शन गलत हो गया। और हमसे क्या पूछा है? नहीं है पूछा है, तो ये इंपॉर्टेंट है। मेरे इसमें क्वेश्चन में ऐड करने का रीजन यही है कि आपका कहीं से भी कोई भी टॉपिक ना छूट जाए, क्योंकि एग्जामिनर क्या किया है, मैंने बताया कि आपके सिलेबस को एक्सप्लेन नहीं किया है, बस उन्होंने कहा है कि बाल मनोविज्ञान से दस प्रश्न होंगे आपके दस नंबर के। तो सवाल कहीं से भी बन सकते हैं, क्योंकि रचनावादी मॉडल इंपॉर्टेंट है। और आपके ये आप जो भी टीचिंग वगैरह का एग्जाम देते हैं ना, शिक्षक भर्ती या सी टेट वगैरह, इसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब टॉपिक। चलिए, तो याद रखिएगा रचनावादी अधिगम दृष्टिकोण के पांच चरण कौन कौन से हैं आपके? संलग्न है, विस्तृत है, मूल्यांकन है, वर्णन है, अन्वेषण है। अन्वेषण मीन्स खोज करना। अब बात आता है कि रचनावाद क्या है। हम कब से पढ़ रहे हैं कि रचनावाद क्या है, रचनावाद क्या है। तो रचनावाद वही है जिसमें बच्चा क्या करता है, सक्रिय होता है, जिसमें बच्चे को हम क्या करते हैं, गतिविधियों के माध्यम से कोई चीज पढ़ाते या समझाते हैं, वो आपका रचनावाद होता है। आगे बढ़ेंगे, कुछ पॉइंट्स के द्वारा हम रचनावाद को समझने का प्रयास करेंगे। रचनावाद एक विचार है जो यह विश्वास करता है कि छात्र कक्षा कक्ष में खाली दिमाग लेकर प्रवेश नहीं करता है। याद रखिएगा, जैसे आपका एक क्वेश्चन बना था, उसमें लिखा था कि बालक विद्यालय आने से पहले से पहले क्या होता है, कोरा कागज होता है। तो ये गलत बात है, बच्चा कभी कोरा कागज नहीं होता है। वो जब भी विद्यालय में प्रवेश करता है तो वो अपने साथ ज्ञान के साथ प्रवेश करता है, मतलब वो कभी अपने घर में हमेशा कुछ ना कुछ सीखता है। जैसे कि वो अपनी भाषा सीख कर आता है, वो अपने अनुभव से बहुत सारी चीजें जान कर लेकर आता है। तो ये सारी चीजें क्या है, वो ये प्रदर्शित करता है कि बच्चा कोरा कागज नहीं होता है। वो अगर विद्यालय में प्रवेश कर रहा है तो निश्चित रूप से कुछ ना कुछ वो अध्ययन करके, अध्ययन वो हो जाएगा, आपका स्टडी हो जाएगा, वहां पर वो क्या करता है, कुछ ना कुछ अर्जित करके या सीख करके आता है। तो यहाँ पर सही लिखा है कि रचनावाद एक विचार है जो ये विश्वास करता है। रचनावादी मॉडल मानता है कि कोई भी बच्चा खाली कागज या कोरा कागज नहीं होता है, वो हमेशा अपने साथ वो आ, कह सकते हैं संभावना पैदा करके लाता है, या उसके साथ अपने साथ इस तरह की संभावनाएं लाता है कि आप चीजों को बढ़ा चढ़ाकर उन्हें सिखा सकते हैं। मतलब बच्चों में ये चीज पहले से होती है, कोई भी बच्चा कोरा कागज नहीं होता है।
अगला पॉइंट है, पियाजे भी इस बात को महत्व देते हैं। निश्चित रूप से पियाजे जी ने क्या किया है, रचनावादी मॉडल दिया है। तो पियाजे जी भी इस बात को महत्व देते हैं कि सीखना सक्रिय रूप से भाग लेकर ही संभव होता है। अगर आप बच्चों को बस बोल रहे हैं कि याद करो, रटो, तो बच्चा नहीं सीखेगा। लेकिन आप बच्चों को कोई ऐसा काम दे रहे हो जिससे उसे पढ़ाई बोझ नहीं लग रही, बल्कि बच्चा क्या कर रहा है, ऑटोमेटिक चीजों को सीख रहा है सक्रिय होकर, तो वो आपका क्या होगा, एक वास्तव में सीखना होगा। अगर आप बच्चों को कक्षा में बैठा दिए, भाषण दे रहे हैं, तो श्रोता के रूप में वो कभी चीजों को सीख नहीं सकता है। आप भी अपने ऊपर नोटिस करिए कि आप एक सीमा तक किसी का भाषण सुन सकते हैं, एक वक्त के बाद आप भी बोर हो जाते हैं। तो सिर्फ आप श्रोता बन के चीजों को नहीं सुन सकते हैं या समझ सकते हैं, आपको गतिविधियों में भाग लेना होगा और चीजों को समझना होगा। तो ये रचनावादी क्या आपका मॉडल है। भारत में राष्ट्रीय पाठ्यचर्या में इस बात का स्पष्ट उल्लेख किया गया है कि शिक्षण को रचनावाद के सिद्धांतों पर आधारित होना चाहिए। आपका जो एनसीएफ 2005 है, आपका जो अभी नया एजुकेशन आया है 2020 का, कौन सा एजुकेशन है, इसका फॉर्मूला क्या है, five plus three plus three plus four. New education policy है, ये भी क्या करती है, आपकी रचनावादी मॉडल पर जोर देती है। निश्चित रूप से हम इस पर बात करेंगे, आपका जो नई शिक्षा नीति आई है उस पर भी हम चर्चा करेंगे और सवाल निश्चित रूप से बनेंगे। ठीक है, रचनात्मक शिक्षण रचनात्मक सोच को बढ़ावा देता है। रचनात्मक सोच का मतलब क्या है, तर्क करना, कल्पना करना, खोज करना और निष्कर्ष तक पहुंचना। तो ये सब चीजें क्या है, रचनावाद मॉडल को बढ़ावा देती हैं। अब एक उदाहरण से समझेंगे। अब हम कई सारे एग्जाम्पल देखेंगे रचनावादी मॉडल को समझने के लिए। अब मान लीजिए हमें बच्चों को क्या करना है, ये आपका साइंस का बुक है, मान लेते हैं, ठीक है। हमें बच्चों को क्या करना है, बताना है, समझाना है कि एक बीज से ये पौधा कैसे बनता है। तो क्या आप इसको थ्योरी द्वारा बच्चे को याद करा देंगे? याद तो आप करा देंगे, लेकिन क्या आप समझ विकसित कर पाएंगे? नहीं, आप बच्चों में समझ विकसित नहीं कर पाएंगे। तो समझ विकसित करने के लिए आप क्या करेंगे, समझ विकसित करने के लिए आप बच्चों को कहाँ ले जाएं, उन्हें कक्षा में आप बीज दिखाएं। अब देखिए आप क्या कर रहे हैं, निश्चित रूप से हर स्कूल में, हर विद्यालय में गार्डन होता है, तो आप बच्चों को रटाएं मत, बल्कि क्या करें, गतिविधियां कराएं। अब बच्चों को बताएं कि आप बीज को इस तरह से मिट्टी में लगाइए, ठीक है, फिर उसमें थोड़ा पानी डालिए, फिर उसका देख रेख करना सिखाइए। निश्चित रूप से बच्चा समझेगा, बच्चा प्रोसेस को समझेगा कि अच्छा ठीक है, बच्चे ने सबसे पहले क्या समझा, बीज। बीज को लेकर हमने सबसे पहले क्या रखा, जमीन में डाला। फिर कुछ दिनों बाद क्या हुआ, ये बीज धीरे धीरे बड़ा होने लगा, इसमें जड़ आने लग गए। फिर ये थोड़ा सा क्या हुआ, और कुछ दिन बाद इसमें पत्ती आने लगी, फिर और बड़ा हुआ तो ये पौधा बना, फिर और कुछ समय बाद यही पौधा पेड़ बनने लगता है, फिर पेड़ के बाद यही पौधा क्या देने लगता है, फूल पत्ती देने लगता है, फिर फल देने लगता है। तो बच्चा वास्तव में डेली लाइफ में जो चीजें हो रही है ना उसको समझेगा। फिर वो जिस भी पेड़ को देखेगा ना, उससे कोई पूछे तो तुरंत बता देगा कि सबसे पहले ये बीज था, फिर धीरे धीरे बड़ा हुआ, पौधा बना, फिर पौधों के बाद ये इसमें कई तना शाखाएं निकली, तब जाके ये वृक्ष बना। तो ये एक प्रोसेस होती है। तो ये क्या हो गया, बच्चों को पौधों का कॉन्सेप्ट या पेड़ का कॉन्सेप्ट समझाने का पहला चरण हो गया। अब दूसरा चरण क्या है आपका, दूसरा चरण, दूसरे चरण में बच्चे क्या करेंगे पता है, जब आप बच्चों को सिखा देंगे तो बच्चे खुद शौकिया एक्सपेरिमेंट करेंगे। दिन भर वो बीज ले लेके, चाहे वो जामुन का बीज हो, चाहे वो टमाटर का बीज हो, चाहे वो आपके करेला का बीज हो, उसको ले लेके लगाएंगे और वास्तव में वो खेल खेल में ही ना कितने सारे पौधे लगा देंगे, इनको खुद नहीं पता चलेगा। इससे बच्चों में क्या होगा, इससे बच्चों में नैतिकता का तो विकास होगा ही, साथ में ही वो अपने इन्वायरमेंट के प्रति क्या होंगे, जागरूक होंगे और उनमें सोशल डेवलपमेंट होगा, सामाजिक विकास होगा। तो ये एक टीचिंग है, ये एक टीचिंग स्टाइल है। तो रचनावादी मॉडल वास्तव में बच्चों को सिर्फ एक ना पढ़ाने वाला पाठक नहीं बनाता है, बल्कि जो रचनावादी मॉडल है वो बच्चे को विकास के लिए तैयार करता है, उसको विकास को सही दिशा में ले जाने के लिए बच्चे को तैयार करता है। तो ये आपका रचनावादी मॉडल होता है। तो आप देख सकते हैं कि जब टीचर ने बताया तो कैसे बच्चे मिलकर पौधे लगा रहे हैं, खुशी खुशी लगा रहे हैं। तो ये रचनावादी मॉडल का एक कह सकते हैं हम बढ़िया एग्जाम्पल है। फिर बच्चे बहुत खुश होंगे जब बच्चों को बताएंगे ना कि देखिए यही बीज बाद में आपका इतना बड़ा पेड़ बन जाएगा। जब वो बच्चा छोटा उम्र में लगाएगा, जब वो देखेगा तीस चालीस साल बाद उसी पेड़ को, अगर वो पीपल बरगद लगा रहा है तो इतने वर्षों बाद देखेगा तो उसके मन में एक अलग ही क्या होगी, खुशी होगी कि मैंने एक पेड़ लगाया, और वो बाकी को भी यही समझाएगा। तो ये शिक्षण की पद्धति है, हम जैसा देते आएंगे भविष्य में वो भी उसको वैसा ही देता आएगा। तो हमारा फर्ज है कि हम क्या करें, जितना हो सके हम बच्चों को विकास के लिए सही दिशा दिलाएं। तो ये क्या होता है आपका एक रचनावादी शिक्षा का माध्यम होता है। अब और क्या एग्जाम्पल है, अगर आप बच्चों को आकार के बारे में पढ़ाना है, मान लेते हैं आकार के बारे में आपको बच्चों को पढ़ाना है, तो आकार के बारे में सीधा मैथ्स में उतरने से अच्छा क्या है, आप बच्चे को न्यून कोण, सम कोण, अधिक कोण, ये सब पढ़ाने से पहले आप बच्चों को क्या करें, उनके आसपास जो चीजें हैं, बच्चा लड्डू बहुत पसंद करता है तो आप लड्डू को लेके सर्कल के बारे में बता दीजिए कि ये जो लड्डू है वो 360 डिग्री में है, इस तरह की चीजें। ये जो आपका, आप समोसा खाते हो ना, इसमें तीन कोण होते हैं, एक दो तीन। बच्चों समोसे में तीन कोना है ना, तो ये तीन कोण है, तो आप त्रिभुज के बारे में बता सकते हो। अब बच्चे बर्फी पसंद करते हैं तो आप बर्फी दिखा के उन्हें क्या कर सकते हैं, आप आयत के बारे में बता सकते हैं। और ज्यादा आप पिरामिड के बारे में बताइए। पिरामिड, फिर बच्चा सवाल करेगा कि ये पिरामिड क्या होता है, तो आप पिरामिड में बताएंगे कि पहले जमाने में क्या किया जाता था, बॉडी को मम्मी, मम्मी के बारे में जानेगा, तो मम्मी क्या होता है, फिर बच्चा सवाल करेगा, तो उन्हें पट्टी से लपेट दिया जाता था, फिर उनको एक ताबूत में रख दिया जाता था। तो ये सारी चीजें फिर बच्चा क्या करेगा, इतिहास की ओर बढ़ने लगेगा। तो यही होता है रचनावादी मॉडल। रचनावादी मॉडल जो होता है ना, वो हमारे सोचने समझने की जो क्षमता होता है उसको क्या करता है, विकसित करता है, बढ़ाता है, हमारे विचार में बढ़ावा देता है, उसे और ज्यादा ब्रॉड बनाता है, विस्तारित बनाता है। अब आप देखिए कहाँ बच्चा आपका सेब पढ़ेगा, सेब के माध्यम से वो कैसे हिस्ट्री को समझेगा। तो ये सारी चीजें आपको जरूरी नहीं कि आप किताब लेकर बच्चों को रटवाएं, वो जो चीजें यूज करते हैं अपने डेली लाइफ में उसी से आप पढ़ाना प्रारंभ कर दें। तो ये क्या कर रही है, सारी बातें आपके रचनावादी जो शिक्षण है उसको बता रहा है। इसीलिए वर्तमान में रटंत प्रणाली से दूर करने के लिए बच्चों को रचनावादी शिक्षण हेतु क्या किया जाता है, हेतु प्रेरित किया जाता है। और क्या है, जरूरी नहीं है कि आप बच्चे को दिन भर पढ़ाई के नाम पर उन पर किसी प्रकार का प्रेशर डालें। बच्चा जिस चीज में आगे बढ़ना चाहता है, जिस फील्ड में आगे बढ़ना चाहता है, आप उसी माध्यम से उसे आगे बढ़ाएं। अगर बच्चा खेल खेल कर सीखना चाहता है तो आप उसे खेल विधि से पढ़ाएं। खेल विधि भी क्या है, रचनावादी शिक्षण का ही तो एक उदाहरण है। तो यही सब चीजें हैं। अब आपको बच्चे को क्या पढ़ाना है, अपने सोलर सिस्टम के बारे में बताना है। तो अब अगर आप बच्चों को बोलोगे, रटवाओगे कि बताओ आठ ग्रह कौन कौन से हैं, पहला ग्रह बताओ, दूसरा ग्रह कौन सा है बताओ, आपका जीवन का ग्रह किसे कहते हैं, लाल ग्रह किसे कहते हैं, चमकीला ग्रह किसे कहते हैं, दूरबीन द्वारा खोजा गया पहला ग्रह कौन सा है, तो बच्चा इससे क्या होगा, रटेगा और बाद में कुछ दिन बाद भूल जाएगा। लेकिन आप उसे प्रॉपर एक मॉडल बनाकर दिखाओगे, फिर मॉडल के बाद आप उन्हें समझाओगे, अब बच्चा समझेगा अच्छा ये हमारा क्या है, अंतरिक्ष है, अंतरिक्ष में ये सारी चीजें हैं, वो यूनिवर्स को समझेगा, फिर वो समझेगा अच्छा मिल्की वे, मिल्की वे के बारे में जानेगा, आपसे सवाल करेगा। फिर जब आप बच्चों को समझाएंगे तो आप उन्हें स्वयं ये सब मॉडल बनाने के लिए कहिए, तो वास्तव में फिर वो बच्चा ना ऐसे पढ़ाई को बोझ समझने वाला बच्चा क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, वो दिन भर इस सब कामों में मग्न रहेगा, उसे पढ़ाई पढ़ाई नहीं लगेगी, बल्कि क्या लगेगी, एक इंटरेस्टिंग कोई प्ले लगेगा या स्पोर्ट्स लगेगा, ऐसे आप समझ सकते हैं। वो खेल खेल के माध्यम से समझेगा। इसीलिए वर्तमान की जो शिक्षा नीति है वो रचनावादी मॉडल पर ज्यादा जोर देती है। हमने देखा ना कि सीखने के तीन मॉडल होते हैं, या तो बच्चा रट कर समझेगा, या तो चीजों को तोड़ तोड़ कर समझेगा एक विधि से, या तो बच्चा रचनावादी मॉडल से समझेगा। बैंकिंग मॉडल अभी वर्तमान परिप्रेक्ष्य में एक निगेटिव ले सकते हैं, क्योंकि जो बैंकिंग मॉडल होता है इसमें बच्चे को क्या करते हैं, रटने वाला बनाया जाता है। तो बैंकिंग मॉडल बहुत ही अभी के टाइम पे या किसी भी के लिए कहिए, जो रचनावादी मॉडल है वो किसी भी स्टेज के लोगों के लिए यूज किया जाता है। लेकिन जो बैंकिंग मॉडल है ना, वो बच्चे को सिर्फ एक दुनिया में, एक छोटी सी दुनिया में सीमित कर देता है, एक रटने वाला बस बना देता है, बस, उसके अलावा कुछ नहीं। तो सीखने के मॉडल से अगर आपके सवाल आएंगे तो याद रखिएगा कि बैंकिंग मॉडल अर्थात रटना, प्रोग्रामिंग मॉडल अर्थात चीजों को छोटे-छोटे टुकड़ों में समझना, और रचनावादी मॉडल तो अपने आप में एक विशिष्ट है ही, इसमें बच्चा खोजबीन करने वाला होता है, सक्रिय होता है, गतिविधियों के माध्यम से सीखता है। और क्या है, आप अब मान लीजिए वो तो छोटे-छोटे बच्चों की बात हो गई, अब आप किसी स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं, बड़े स्टूडेंट्स को, ठीक है, बायोलॉजी पढ़ा रहे हैं या कुछ ऐसा कुछ पढ़ा रहे हैं, तो आप उन्हें बॉन्स रटने के लिए मत कहिए, उनके कितने कि टोटल शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं, ये सब रटने को मत कहिए, उन्हें प्रॉपर ले जाइए, गिनवाइए उनसे, काउंट करो बेटा, वो छू कर देखेंगे, समझेंगे, अच्छा हमारे बॉडी का कंकाल इस तरह होता है, वो समझेंगे। तो ये होता है आपका रचनावादी मॉडल। तो ये कुछ एग्जाम्पल थे छोटे बच्चों के लिए। अगर आपको उन्हें, हम लोग अक्सर मैं घर में देखती हूँ, हमारे घर में देखते हैं छोटे-छोटे बच्चों को five wild animals, five pet animals के नाम रटवाते रहते हैं। अरे उन्हें रटवाने की जगह उन्हें वास्तव में लेकर जाइए, बताइए कि कौन-कौन से एनिमल आपके वाइल्ड में आएंगे और कौन से पेट में आएंगे। उन्हें बताइए कि ये सब एनिमल्स के फूड क्या है, क्या खाते हैं, कहाँ रहते हैं, इनके घर कहाँ होते हैं, इनके रहने के लिए क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता होती है। तो बच्चा निश्चित रूप से चीज़ों को समझेगा। हमने एक क्वेश्चन भी सॉल्व किया था कि सीखने में बच्चा असमर्थ होता है, तो ये गलत बात है, बच्चा सीखने में कभी असमर्थ नहीं होता है, बच्चा सीखने के लिए हमेशा उत्साही रहता है। हमने देखा ना कि बच्चा कोरा कागज नहीं होता, हमेशा बच्चे में, बच्चे के अंदर इतनी सारी संभावनाएं होती है ना कि आप जो चाहें उसे जहां चाहें ले जा सकते हैं या बना सकते हैं। सीखना, सीखने में जो असमर्थ होता है वो गलत बात है, बल्कि सिखाने वाला असमर्थ होता है, सीखने वाला हमेशा समर्थ होता है। तो ये हमारे रचनावादी मॉडल के कुछ उदाहरण हैं। और क्या है, आपको पोल्यूशन के बारे में बताना है, तो क्यों रटवा रहे हो जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, प्रदूषण प्रदूषण, ये सब रटवाने की जगह उन्हें वास्तविकता से अवगत कराइए, उन्हें ले जाइए, आप अपने घर के आसपास तालाब में ले जाइए, उन्हें दिखाइए कि ये रियलिटी है। कम से कम भविष्य में जब वो बड़े होंगे तो ये सब चीज़ों पर रोक लगाएंगे, इन सब चीज़ों में शामिल नहीं होंगे, तो समाज के लिए भी ये अच्छा है। ये है एयर पोल्यूशन, कम से कम बच्चा समझेगा ये सब धुआं किसके कारण हो रहा है, सब कारखाने, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियां हैं, जो इंडस्ट्रीज हैं, तो ये सब चीज़ों को, वास्तविकता को वो समझेगा और चीज़ों को सुधारने का प्रयास करेगा। साथ ही बड़े-बड़े तालाबों, नदियों में क्या करते हैं, ये सब मूर्तियों का विसर्जन होता है। ये एक हद तक ठीक है, लेकिन पानी जो इतनी प्रदूषित हो रही है, इसमें कितने सारे केमिकल्स होते हैं। हमारा तो ठीक है, हम लोग प्योर वाटर किसी तरह छान कर जैसे भी करके पी लेते हैं, लेकिन उन एनिमल्स का क्या, वो लोग भी तो इससे पानी पीते हैं ना, तो उनकी लाइफ क्या होती है, खतरे में आ जाती है। तो ये सारी चीजें आप क्या कर सकते हैं, बच्चों को समझा सकते हैं। और इस विधि का प्रयोग करना ही आपका क्या है, रचनावादी शिक्षण है, जो वर्तमान के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। फिर हम नई शिक्षा नीति में भी इनको और अच्छे से देखेंगे और आपके सवाल बनेंगे। अब आप देखिएगा रचनावादी मॉडल से घूम फिर कर सवाल बनेंगे और लास्ट में जाकर क्या बनेंगे, आपके रचनावादी मॉडल ही बनेंगे। भले ही आपको उसका तरीका अलग देखने को मिलेगा, वर्ड्स अलग मिलेंगे, लेकिन ऑल ओवर वो घूम फिर कर रचनावादी मॉडल से ही क्या होंगे, संबंधित होंगे। अगला जो हमारा टॉपिक होगा, हम लोग जब हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा रचनावादी मॉडल से जो भी क्वेश्चन होंगे या टॉपिक होगा, जब कंप्लीट हो जाएगा तो हम वाइगोत्स्की का अधिगम का सिद्धांत देखेंगे। ये भी महत्वपूर्ण है। जिस प्रकार जीन पियाजे का हमने सिद्धांत देखा, हम इनका भी सिद्धांत देखेंगे। आज के लिए इतना ही, और पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। हम मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।